हेलो गाइज वल्कम तो आ चानल पनेशफ़ कॉंपिटेट्व एग्जामिनेशन्स आम श्वेता सो आज हम पढ़ने वाले हैं काउंटिंग फिगर्स की पार्ट टू राइट सो स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चानल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया तो करते हैं इंटू तो यहां पर यह वाला फिगर के अंदर हमको दिख रहे हैं 4 राइट तो हमने किया 4 इंटू 2 तो हमको आजाएगा 8 राइट तो 8 आने के बाद हमने देखा तो यह हो जाएगा 9 यह 10 वाला हो जाएगा 11 यहां से 12 आजाएगा आपको यह हो जाएगा 13 यहां के बाद यहां पर यह आ जाएगा 17th one यह आ जाएगा 18th one यहां से 18 बन रहा है तो यहां पर देखो यह हो जाएगा आपका 19 and यह पूरा मिला के हो जाता 20 right and 20 हो जाने के बाद यहां पर देखो 21 and 22 23 हो गया so यहां पर हो गया 24th one यह हो गया 25th one right so यहां से हमको कितने triangles बन रहा है 25 triangles बन रहा है right so यहां पर आपका option number 3 जो है सही answer हो जाएगा right तो यह देखते next one so यहां पर भी हमसे triangles ही पूछ रहा है तो यह count करते हैं इसमें कितने triangles बन रहा है right तो यहां से देखो यह हो जाएगा आपका triangle number 1 so इतमे 3 बनते हैं तो triangle number 1 है यह triangle number 2 है तो यहां पर कितने बन जाते है 6 बन जाते है तो इसमें 6 है तो इसमें 6 बन जाते है तो यह 12 हो गया यह हो जाएगा 12 के बाद 13 14 15 then 16 17 and 18 then यहां से बन जाएगा 19 20 21 right और यह बड़ा वाला आपका बन जाएगा 22nd one आप दिख रहा है 22nd one यह बन गया right तो यहां से आपके option number 122 will be a right answer right तो चलिए देखते है next one so यहां पे next वाले में देखो triangles बूच रहे हैं अभी भी so चलिए count करते हैं इसमें कितने triangles बन रहे हैं तो यहां से देखो इसमें बन रहे है triangle number one यह हो जाएगा यह हो जाएगा आपका triangle number two right यहां से कितने बन रहे है two यहां से one यहां से one तो यहां पे six आ गया six आने के बाद हमने count किया तो यहां पे यह हो गया third one यह हो गया fourth then यह fifth one यह sixth one हो गया six three is 18 आ गया right 18 आने के बाद हमने देखा तो यहां पे देखो यह हो जाएगा 19th one यह हो गया 21, राइट, 22, 0, 20, तो अब भी देखो यह हो जाएगा 21, यह बन जाएगा आपका 22, राइट, यहाँ से 22 ट्राइंगल जो है इसमें बन रहे है, राइट, 22 आपका सही answer हो जाएगा, तो आपने option में देखा, तो option number 2 में 22 है, तो 22 जो है आपका सही answer हो जाएगा राइट, तो शलिए देखते हैं, next question, यहाँ पे आपको मेरे pen के उपर दियान देना है, कहां कहां जा रहा है, तो उसी के उपर आपका focus रहना चाहिए, राइट, तो शलि 2 बन गया, तो यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 3 है, तो 6 हो गया, 6 हो जाने के बाद हमने देखा, तो यहाँ पे देखो, यह 7th 1 बन गया, यह 8th, and this one is 9th 1, and यह बन गया 10th 1, right? 10th 1, then यहाँ से count किया, तो 10th 1 के बाद देखो, 10th 1 के बाद, 11 बन गया, यहाँ से देखा, तो यहाँ पे 11 बन रहे है, तो यहाँ पे भी 11 बन जाते, तो कितने हो जाते, 22 बन जाते, right? 22 हो जाने के बाद यहां पे देखो एक बड़ा वाला बन रहा है तो इसमें देखो यह हो जाएगा आपका 23 तर्ड वन तो यहां पे देखो यह ऐसा टाइप का बन रहा है तो इसमें होते हैं 3 ट्राइंगिल्स तो यहां पे हो गया 20 कितने आ गया? 22 plus 3 कितना हो जाए? 25 हो गया 25 के भाद हमने यहां पे देखो ऐसे किया कμέद दो हमको यहां से कितने बन रहा, 25, 26, 27, and 28 जो है यहां पे बन रहा, 28 आ गया रहा 28 के बाद हमने देखा तो यह हो गया आपका 29 and यह हो गया 30 तो यहां से आपको कितने बन रहे है 30 ट्राइंगल जो है बन रहे है तो यहां पर option number 2 जो है आपका सही answer हो जाएगा तो शली देखते है next one so यहां पर देखो इसमें फ़र से हमसे क्या पुछा हमें ट्राइंगल साथ दे रहे हैं दा given figure तो शली एक काउंट करते हैं इसमें कितने ट्राइंगल बन रहे है तो यहां से देखा तो यह वाला one lines पे एक एक यहां पर यहां पर 1, 2, 3, 3 लाइन से तो 9 आ गया यहां पर 9 आ गया राइट नाइन के बाद यहां पर टू है यहां पर 15 सो यह 16 17 और 16 17 तो यह हो जाएगा आपका 18 वन यह हो जाएगा 90 यहां से देखो यह 90 हो गया राइट तो 19 ट्राइंगल जो है यहां पर बन रहा है तो यहां पर option no.3 में 19 दिख रहा है तो यहां पर option no.3 जो है आपका सही answer हो जाएग रहा है तो शेलिए देखते हैं next one यहां पर देखो हो गेन ट्राइंगल से पूछ रहे हम से चलिए count करते हैं इसमें कितने ट्राइंगल बन रहा है तो यहां पर closed figure के अंदर कितने भी ट्राइंगल बनते हैं हम करते हैं उसका into 2 राइट तो शेलिए count करते हैं इसमें 1,2,3,4,5,6,7,8 तो यहां पर 16 हो गया 16 के बाद यहां पर 1,2,3 राइट 3 प्लस 3,6 तो यहां पर 6 किया तो कितना आ जाता 22 आ जाएगा राइट तो यहां पर option number 3 जो है 22 आमारा सही answer हो जाएगा राइट तो शेलिए देखते हैं next one so यहां पर next one कौन सा है how many triangles are there in the given figure पूछ रहे राइट तो इसको zoom करके करते हैं तो यहां पर देखो closed figure के अंदर हम क्या करते हैं इंटू 2 कर देते हैं so यहां पर देखो 1,2,3,4 तो यहां पर 4,2 सा 8 आ गया 8 आने के बाद देखो यहां पर 3 triangles 8,9,10,11 आ गया then यह हो गया अपका 12th one यह पूरा मिला के हो जाता 13th one राइट तो इसमें हमको बन रहे है 13 triangles राइट so यहां पर option में देखा तो option no.4 विल बी एट आंसर राइट तो शेलिए देखते हैं next one so यहां पर देखो कितने triangles बन रहे हैं यहां से पूछ रहे हैं तो शेलिए करते हैं यहां पर every line में 3 triangles बन रहे हैं कितने lines बन रहे हैं यहां पर यहां पर देखो यह हो जाएगा आपका triangle number 1, triangle number 2, triangle number 3 and triangle number 4 यहां पर 4 बन रहे है और यह देखो फ्फ्थ वन हो जाएगा और यहां पर देखो यह सिक्स तुवन है और कितने बन रहे है यहां पर 6 त्रीजा 18 हो गया 18 होने के बाद देखो यह 19 हो जाएगा यहां से 19 19 हो जाने के बाद आपने देखा होगा तो यहां पे देखो एक छोटा वाला बन रहा है यहां पे 19, 20 यहां से कितने बन गए यहां पे 6, 6, 3, 18, 19, 20 यह हो जाएगा 21 यह हो जाएगा 22 राइट तो यहाँ पर देखा तो हमारे option number 2 में 22 है so 22 हमारा सही answer जाएक रहे तो छलिए देखते हैं next one होगे यहाँ से होगे हमारे सारे so हमारे जो SSE CGL जो है CGL examination में जो counting figure पूछे गए तो हमने part 1 जो है कल किया part 2 आज कर लिया तो सारे 18 shift का counting figure हमने यहाँ से कर लिया so हमारे counting figure का topic है जो SSE CGL में पूछे है वो हम complete करते हैं with this I've wrapped up अगर आपको मेरी यह session पसंद आती है तो like कर दिए, share कर दीजिए and subscribe करना तो बिलकुल न बूलिए and keep growing and keep learning and keep growing okay bye bye